अब सभी शम भक्तों को जैसरे श्याम श्याम भक्तों कैसे हैं आप सभी उमीद करते हैं अच्छे ही होंगे श्याम भक्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि बबश्याम के दरवार में आप पहले से काफी बड़ा शिशा लगा दिया गया है तो शिशा लगनेंगे करण क्या आपको सही से दर्शन होंगे क्या आप सही से दर्शन कर पाएंगे इसी के ओपर आज ये पूरा वीडियो है इस वीडियो के माद्यम से हम आपको दिखाएंगे कि बबश्याम के दरबार में जब शिशा नहीं था तभ कैसे दर्शन होते थे और जब शिशा लग चुका है और पहले से काफी बड़ा शिशा लगाया है तभ कैसे दर्शन हो रहे हैं बावश्याम के इस वीडियो में मैं लाइव वीडियो के द्वारा आपको ये पूरी जानकारी देने वाला हूं वीडियो को लास्तिक ज़रूर देखेगा क्योंकि इसमें आपको बावश्याम के दर्शनों के साथ और आपको पूरे प्रमान के साथ आज आपको पूरी बाते बताने वाला हूँ तो श्याम भक्तों जैसे कि अब सभी को पता था कि पहले बावश्याम की जो दर्शन करने के लिए भक्त जैन आते थे पहले भी बावश्याम के मंदिर में शीशा लगा गया था पहले जो शीशा लगा हुआ था उस शीशे के उपर से लोग फूल, मला, इत्र वगरा या नारियल वगरा फेक देते थे जिसके कारण से कोई दुरगटना होने की चंसस बनी रहती थी जैसे कि आप जानते हैं कि बावश्याम के दर्शन करने के लिए भक्त आते थे वो लोग क्या करते थे जो बावश्याम के शीशा लगा हुआ होता था उस शीशे के ओपर से कुछ न कुछ फैक देते थे वहां कुछ न कुछ रख देते थे जिसके कारण से मंदर कमिटी को ये निरना लेना पड़ा और जब शीशा हट गया था हैराणी कि टूट गया था बीच में तो कई दिनों तक बीना शीशे के दर्शन हो रहे थे भक्त जनों को और वह दरशन कैसे हुरहे थे हो आगे future ने सिडियो में हम देखेंगे कि बीना शिशे के दर्शन कैसे हो रहे थे बाबा कीशों किस परकार से दिख रहे थे तो ये सारा चीज है इस विडियो के इंदर वह मैं आपको आगे दिखाने वाला हूँ इस Väitयो के माध्यम से, अप जो शिशा लगा गया है, वो काफी बड़ा शिशा है, शिशा लगने के बाद आपको कैसे दर्शन होगे, तेरा सीज़ियों से कैसे दर्शन होगे, वो सारा चीज मैंने इस वीडियो के अंदर कवर किया है, आपको कहीं भी जाने की ज़रुत नही देगी हिए गावश्लाक की दर्वार में लोग क्या करते थे उर किस प्रकार से आप nadゃнов रहे हैं तेरा सड़ियों से आप धर्शन करते तो किस प्रकार से बवेश्जाम की आपको भविदर्शन सुखने तो चलेए जादा समय ना लेते हुए अप कि prices कि दonia करें शाम भक्तों बवश्ण के फववववय दर्शन कर रहा है आप सभी इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको बताने वाले हैं कि बवश्ण के दर्वार में फिर से एक बार नया शिशा लग चुका है काफी बड़ा शिशा लगा है और अभी जो आप इस वीडियो के कुल वगर है फैक जाने करण शिशा तूट गया था अब मंदिर कमेटी ने दुवारा से वह शिशा लगवाया है क्योंकि भक्त जन जो है वह मान नहीं रहे और कुछ न कुछ बावश्याम के दरवार की तरफ यानि बावश्याम की तरफ फैकते ही रहते हैं आप देखिए य वीडियो के माद्यम से आप खुद देखिए कि बावश्याम के दरवार के अंदर कितनी सारी गुलावे पड़ी हुई है और उसके साथ साथ आप देखेंगे और भी बहुत सारी चीजे पड़ी हैं जो इस वीडियो के माद्यम से आज हम आपको दिखाने वाले हैं और इसक बावश्याम के भवे दर्शन है ये और दर्शन के साथ साथ आप देखिए बावा का भोग रखा हुआ सामने भोग के सामने इतने सारे जो गुलाब वगर आप देख रहे हैं ये सब लोग के द्वारा फेके गए हैं भक्तों के द्वारा फेके गए हैं बाहर से जब दर्शन करने आते हैं तो फुलों को फैक देते हैं यहां देखिए नारियल पड़ा हुआ है सामने यह नारियल के समक्ष इत्र वगर पड़ी हुई है इत्र की शिशी आपको नजार आरवी होगी नीले रंग की शिशी एक पड़ी हुई है देखिए इत्र की उसके धकन वगर इदर उ इस तरह से अनादर करते हैं प्रशाद को फेक कर ये देखिए मोर्चडी जो खरीद के लाते हैं वो मोर्चडी को इस तरह से फेकते हैं ये देखिए इतर की शिशी एक और इतर की शिशी अगर ये शिशी तूट जाए तो यहां जो पुजारी आरती वगरा करते हैं क्या होग लोग ये मंदिर पुजारी के द्वारा भोग परशा चड़ा हुआ वहां पर तो इस तरह से बाबा श्याम के गर्व ग्रह में सुचिए जब शिशा नहीं लगा था तब लोग इस तरह से फैकते थे इत्र गुलाब नारियल जो मन में आता था वो इस तरह से फैक देते थे य उनकी बात पहुंचती है इसे फैकने से तो श्याम भक्तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यही बताने वाले हैं कि इसी कारण से मंदिर कमिटी ने अब एक बड़ा शिशा लगवाया है और शिशा लगने के कारण अब आपको दर्शिन कैसे होंगे वह आगे वीडियो के माध्यम से हम आपको दिखाने वाले हैं पूरा वीडियो को लास्तिक्स ज़रूर देखिएगा देखिए बावश्याम के दर्वार के जब शिशा नहीं था तो इस तरह से कुछ नजारे दिखते थे जब लोग यहीं पर फूल वगर सब कुछ दान पात्र के ओपर चढ़ आगे चले जाते थे तो श्याम भक्तो आगे हम आपको लाइब वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे कि शिशा लगने के बाद किस तरह से बावश्याम के नजारे हैं दर्शन हो रहे हैं तो श्याम भक्तो जो अभी आपने ये वीडियो देखिए इस वीडियो के माध्यम से तो मैंने ये दिखाया आपको कि जब बवश्याम के दरबार में कुछ दिनों तक शिशा नहीं था तब लोग किस तरह से फूल वगरा फेक देते थे प्रशाद वगरा फेक देते थे दरबार में अब आगे जो वीडियो मैं आपको दिखाने वाला हूँ उस वीडियो के माध्यम साब को ये दिखाऊंगा कि बवश्याम की शिशा ना लगने से दरबार किस तरह से दिखता था मतब लाइब वीडियो है ये वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगा और शिशा लगने के बाद यानि कि अगर तेरस वीडियों के उपर से हम बवश्याम की दर्शन करें तो क्या बवश्याम के दर्शन सही तरीके से होंगे वो भी इस live वीडियो के माद्यम से आगे आपको दिखाने वाला हूँ तो पूरा वीडियो को last तक जरूर देखेगा और last में वीडियो जब live वीडियो हो जाएगी पूरी तो उसके बाद मैं आपको ये बताऊँगा कि बाबश्याम का चीटा और बाबश्याम की मुर चड़ी का ज़ाड़ा जो लोग कह रहें कि अब नहीं लगपाएगा कैसे लगेगा उसके बारे में भी पूरा बात आगे बताऊँगा वीडियो के माद्यम से कि वो आप कैसे खुद बखुद लगा सकते हैं बाबा के दरबार में जवाब जाएंगे लास्त तक जरूर देखेगा बीच में कट कट करके मत देखेगा जिससे आपको बाबश्याम की करपा चाहिए तो पूरा वीडियो को लास्त तक जरूर देखी बुलिया हारे के सहारे की जए शाम भाबा की जए शाम भकतो बाबश्याम के भवे दरशन कर रहे हैं आप ये वीडियो के द्वारा हम आपको ये बताना चाहते हैं कि पहले जब बाबश्याम के दरबार में शीशा तूट गया था तो शीशा तूटने के बाद जब बवश्याम के दरबार को कुछ इस तरह से निहारा जा सकता था जब शीशा नहीं लगा हुआ था तो कुछ इस तरह से बवश्याम का दरबार देख रहा था आप देखी शीशा नहीं लगा हुआ है फिर वे कितने सारे लोगों ने वहाँ पे फूल फैक हैं और हर तरह कीशी जैसे इत्र वगर होती है वो सब फैकते ही रहते हैं जबकि इतनी बार शाम भक्तों को बताया गया है कि इत्र फूल वगर ना फैकना चाहिए अब शीशा लगने के बाद कुछ लोगों की राय है कि बाबा के दर्शन सही से नहीं हो पाएंगे तो ये बाबश्याम के जो नया शीशा लगा हुआ है पहले से बड़ा शीशा है जो अभी लगा गया है मंदिर में तो आप देखिए कि बवश्याम के दर्शन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं आपको सामने प्रतिक शाप दर्शन कर रहे हैं बवश्याम के दर्वार में शीशा लगा हुआ है और आप दर्शन भी कर रहे हैं इतने भवे तरीके से दर्शन हो रहे हैं देखी ये बाहर से लिया गया है ताकि आपको ये पता चल सके कि बवश्याम के दर्शन शीशा लगने के बाद भी अच्छे से हो रहे हैं आप सभी को तो शाम भक्तो किसी भी अफवाव में ना आए बवश्याम के शिंगार को बवश्याम के उपर लोग फूल फैक्ते थे जिसके कारण से शीशा लगाया गया है दुवारा से और पहले से बड़ा शीशा है ताकि लोग फूल वगर ना फेक सके तो इस तरह से कुछ आपको देखेगा मंदिर में शीशा परन्तु बवश्याम के दर्शन वह वे तरीके से होते हैं आगे वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि जब हम 13 सीडियों के उपर से चल कर बवश्याम के दरबार में जाते हैं तो वहां से कैसे दर्शन होंगे क्या शिशे के कारण से हमें सही से दर्शन नहीं हो पाएंगे तो उसका भी आपको लाइव इस वीडियो के द्वारा प्रमान दिखा रहे हैं यहां से अगर आप दर्शन करते हैं बवश्याम के तो देखिए मंदिर में जो शिशा लगा हो है वहां से भी हमें बवश्याम के अध्वुत दर्शन हो रहे हैं यह देखिए बवश्याम के अध्वुत नजारे जो आप 13 सेड़ियों के उपर से कर रहे हैं बवश्याम के दर्वार के नजारे और सुन्दर दर्शन हो रहे हैं जबकि शिशा लगा हुआ है तो शाम भक्तो के द्वारा नारेल वगर ये ना फेका जाए द्वारा से इतर वगर ना फेका जाए इसलिए मंद्र कमิटी ने निर्णे लेकर ये शिषा लगवाया है पहले से बड़ा है शिषा काफी ताकि फूल वगरा अंदर बावा के समिक्ष कुछ भी ना आ सके तो श्याम भग तो ये सब बावा की महिमा हैं बावा की कृपा है जिसके करणी से ये शिशा लगाय गया है ये है बाला जी के भवे दर्शन कर रहे हैं आप वीडियो के माद्यम से ये खाटो धाम में जब आप 13 सेड़ियों से बावश्याम के दर्शन कर लेते हैं तो इसी तरह से बाला जी महराज की भी दर्शन करने होते हैं और उनका आशिरवात लेना होता है अगर आप सीधी लाइनों से निकल जाते हैं तो बाला जी की दर्शन नहीं हो पाते परन्तु तेरा सेडियों से बवश्याम के इसी प्रकार के बववे दर्शन होते हैं ये तेरा सेडियां है अभी तो तेरा सेडियां नहीं है अभी इस सीडियों को ढलान के रूप दे दिया गया है तो इसी से होते हुए बबश्याम के दर्शन उचाई से हम करते हैं बबश्याम का ये सिंग द्वार कहलाता है जो भी आप अपने स्क्रेन पर देख रहे हैं आगे वीडियो के साथ बने रहें बबश्याम की बातों को सुनते रहें ये है बबश्याम के दर्वार का नजारा जो शिशा लगा हुआ है शिशे से कुछ इस तरह का नजारा आपको दिखेगा बबश्याम के दर्वार में जो कि अपने आप में भव्व है कोई परिशानी नहीं है शिशा लगने के बाद अधबुत दर्शन होंगे आप सभी शाम बक्तों को शिशा लगने के बाब जूत आप में से कितने ऐसे भक्तों होंगे जिनोंने मोर चड़ी का जाड़ा लिया हुआ काटो धामे या आपके उपर जलका चीटा पड़ा होगा बहुत कम परसेंटेज होंगे ऐसे भक्त के जिनको ये सुवधा मिलती थी हालकि जो विएपी लाइन में होते हुए दर्शन करने के लिए आते थे मोर चड़ी का जाड़ा तो सिरφth उनी के लिए था जलका चीटा भी उनी में से कुछ भक्तों के लिए था जो नजदी खड़े रहते थे लाइन में उनी को वो जलका चीटा मिलता था परन्तो अब शिशा लगा दिया गया है तो अब बबश्याम के दर्वार में सभी भक्तिजन बरावर है अब कोई ऐसा नहीं है कि VIP लाइन में आयागा तो सिर्फ मोर्चडी के जाड़ा के लिए वही होगा बबश्याम की मर्जी से सब कुछ होता है अब सारे भक्ति बरावर हैं कोई इस्पेशल नहीं है कि कोई VIP लाइन से आया तो उसके उपर मोर्चडी का जाड़ा लगेगा या बबश्याम का वो जलका चीटा लेगा तो ऐसे Facebook पे बहुत सारे लोग उसमें लिख रहे हैं कि अब जलका चीटा ना मिलेगा अब मोर्चडी का जाड़ा नहीं मिलेगा तो ऐसी बात नहीं है बबश्याम की दर्शन हो जाए अच्छे से दर्शन हो जाए तो बबश्याम की किरपा बनी रहती है ऐसी अपवाह वाली बातों में ना आए बबश्याम की मोर्चडी का जाड़ा तो आपकी उपर हमेशा बना रहता जब आप बबश्याम के दर्शन कर लेते हो जल का छीटा तो आपको जब शामकुंड के जल को अपने उपर छड़क लेते हो तो बवश्याम के जल का छीटा भी आपको मिल जाता है यह सोचने वाली बात है यह अपने अपने भाव वाली बात है जो लोग समझते हैं वो तो बवश्याम को ध्याते हैं सकरात्मक सोच के साथ लिखने वाले तो अपना भाहभाई लूटिने के चक्करमें उन्होंने देकर to शिषा लगा दिया है अब क्या दोशी दे भक्त जनों को दोशी दे रहें कि भक्त जनों के कारण ऐसा हुआ है मैं भी मानता हूं कि भक्त जन जो नार्यल फूल वगर अफेक्टे थे उनके कारण ये शिषा दुवारा से लगाना पड़ा मंदिर कमेटी को आप ये सोची ए शिषा लगाया है फूल माला एत्र वगरा या नारियल वगरा ले जाने के लिए मनाही नगी है बहुत सारे मंदिर में तो नारियल, फूल वगर लही नहीं जा सकते भगवान के दर्शन करना इलाओ है परन्तु यहां तो हम सब ले जा सकते हैं और बावश्याम के दर्शन तो शीशे के माध्यम से भी भूत ही अच्छे तरीके से हो रहे हैं फिर हमें प्रॉलम ही क्या है, हमें किसी भी तरह की प्रॉलम नहीं है और बात रही मोर्चडी के जाड़े की, तो मोर्चडी का जाड़ा आप आलु सिंग जी महराज के दर्शन करने जाओगे जो कि मंदर के बिल्कुल बगल सही सटा हुआ है, शाम बगी जी उसमें जाओगे, वहाँ पर आपको मोर्चडी का जाड़ा बहुत सही तरीके से लगेगा वहाँ पर पुझारी जी महराज को बोलेंगे तो आपकी शिश के उपर कई बार मोर छड़ी का ज़ड़ा लगा देंगे और जब अलु सिंग जी का मोर छड़ी का ज़ड़ा लग जाएगा तो बवश्याम का ज़ड़ा आपके उपर अपने आप लग जाएगा यह ध्यान रखिएगा और बावश्याम के जल का जो छीटा है वो शाम कुण्ड में जाके अपने उपर जल छड़क लीजे तो बावश्याम के जल का छीटा भी आपके उपर लग जाएगा तो हमेशा अपनी सोच को सकरात्मता के साथ बवश्याम के दर्शन करने के लिए जाएं बवश्याम के जो भक्त होते थे वो बवश्याम को किसी भी तरह से फूल वगर गर्व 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 गर्य के अंदर पहुचा देना चाते थे फ्रेक देना चाहते थे अपने हाथों से प्रशाद वगर जो भी होता था उनके हाथ से बावश्याम की दर्वार की तरफ फ्रेक्ते थे जिसके करण से मंदिर कमिटी ने पहले से ज़्यादा बड़ा बड़ा शिशा लगा दिया है मंदिर में इसे दर्शन तो सही से हो रहे ह तो होफ़ली आपको इस वीडियो से काफी कुछ जनकारी मिली होगी ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल के साथ बने रहे हैं आप सभी शम भक्तों को जैई स्रीशा